दोस्तों ज्योग्राफिकली china थर्ड सबसे बड़ा कंट्री है रशिया और कनाडा के बाद में। उसके बावजूद भी एक छोटे से आइलैंड Taiwan को वो अनेक्स करना चाहता है। अल्टीमेटम तो ये भी है कि बाय 2030 अगर यूनिफिकेशन एक पीसफुल मोड में नहीं हुआ तो china Taiwan को अनेक्स कर देगा। तो चलिए आज जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर ऐसे क्या कारण है जिसकी वजह से china Taiwan को ऑक्यूपाई करना चाहता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, ये कब तक हो पाएगा, क्योंकि 2330 तो अल्टीमेटम है, बट मेरा मानना ऐसा है, कुछ एविडेंसेस मैं आपको दिखाऊँगा एक्चुअली china क्या कर रहा है, उसका अगर हम सिंबल लें, उसको अगर हम थोड़ा सा एविडेंस के तौर पे देखें तो आपको पता लगेगा शायद एक वीक भी बहुत ज्यादा टाइम हो सकता है Taiwan के लिए एक ऑटोनॉमस स्टेटस के तौर पे। और सबसे बड़ा इंटरेस्ट छुपा है यहाँ पे यूएस का एज वेल एज इंडिया का। देखिए यूएस का एक डायरेक्ट इंटरेस्ट छुपा हुआ है जिसके पीछे यूएस अनकंडीशनल सपोर्ट Taiwan को देता है। तो क्या ये एक टाइप का वर्ल्ड वॉर सिचुएशन होगी जिसमें कि china अभी सिर्फ एनगल्फ करने ही वाला है, that is about to happen. और ये क्या सिचुएशन है इसको जानने की कोशिश करेंगे। तीन पार्ट में वीडियो को डिस्कशन करेंगे। पहली चीज, china क्यों Taiwan को ऑक्यूपाई करना चाहता है, china की ऑक्यूपेशन के अगेंस्ट Taiwan की क्या प्रिपरेशन है, यूएस का ऐसा क्या इंटरेस्ट छुपा है और इंडिया के लिए ये कैसे फायदेमंद हो सकता है। तो चलिए डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, ये है आपकी नेवल एक्सरसाइज हो रही है। किसके बीच में नेवल एक्सरसाइज है? Taiwan की आर्मी, एयरफोर्स, मिलिट्री, ये आपस में ही एक्सरसाइज कर रहे हैं ताकि इन केस अगर कोई इस टाइप की ट्रेजिक सिचुएशन आ जाती है तो वो बड़े अच्छे से इसको हैंडल कर सकें और बड़े अच्छे से रिस्पॉन्स कर सकें। लेकिन सवाल ये है कि Taiwan आखिर एक 23 मिलियन लोगों की जो कंट्री है उसको china ऐसा क्यों कहता है कि ये उनकी टेरिटरी है? ये हिस्टोरिकल एविडेंस के बेस पे है एक्चुअली कि जब Taiwan की हिस्ट्री को देखेंगे तो हाँ, एक ऐसा टाइम था जब Taiwan china का ही पार्ट था और उसी बेसिस पे china अब भी उसको क्लेम करता है। लेकिन सवाल ये है कि जो यूएस और china की राइवलरी है वो किस तरीके से यहाँ इन्वॉल्व है, यूएस का आखिर क्या इंटरेस्ट यहाँ पे छुपा हुआ है। देखिए, तीन ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से china Taiwan को ऑक्यूपाई करना चाहता है, जिसमें सबसे पहला कारण है Taiwan की ज्योग्राफी। आप यहां देखिए, आपको पता होगा एक आता है हमारे पास United Nation Convention on Law of Sea. ये क्या कहता है? ये कहता है कि अगर आपके पास में कोई भी आइलैंड नेशन है, कोई भी आइलैंड पार्ट भी है, तो भी आपकी वो टेरिटरी है और वो टेरिटरी के बाद में आपकी अदर लिमिट्स डिसाइड होती हैं, जैसे कि आपका एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन या फिर अदर पार्ट। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ये है कि अगर Taiwan china का इंग्रेडिएंट बेसिकली एक एक्सक्लूसिव पार्ट बन जाता है, अगर Taiwan और china यूनिफाई हो जाते हैं तो आप ये देखिए पैसिफिक ओशन को एक्सेस करना china के लिए बड़ा आसान होगा और यही चाहता नहीं है यूएसए, क्योंकि पैसिफिक ओशन पे यूएसए you know कि यस वो तो बॉर्डर शेयर करता है, china से गैप रहे वो यूएस के लिए काफी ज्यादा बेनिफिशियल है। आपको पता है कि कोई भी कंट्री जब डेवलप होता है तो अननेसेसरी अगर वॉर सिचुएशन में कोई कंट्री इन्वॉल्व होगा तो डेफिनेटली उनके लिए काफी प्रॉब्लम आएगी। china चाहता है कि उनकी मोनोपोली जो है इस रीजन के अंदर एस्टेब्लिश हो जाए। पहली चीज कि ये ज्योग्राफिकल लोकेशन को ऑक्यूपाई करके यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन के अकॉर्डिंग एज वेल एज क्योंकि पैसिफिक की तरफ ओपन बॉर्डर होगा तो उसकी एडवांटेज china लेना चाहता है। दूसरा, Taiwan का जीडीपी कितना है? लगभग 790 बिलियन डॉलर। हाँ, china के सामने बहुत कम है क्योंकि china का जीडीपी लगभग है 18 ट्रिलियन डॉलर, बट स्टिल कुछ एड ऑन होता है और लगातार ग्रोथ रेट की तरफ china देखे Taiwan जो है वो देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली अगर ये पार्ट एड ऑन होता है तो it won't be economic burden, even एक इकोनॉमिकल सपोर्ट होगी। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, एशिया का जो मेजर शिपिंग रूट है आप देख सकते हो यहाँ पे Taiwan स्ट्रेट से पास आउट होता है एशिया का मेजर शिपिंग रूट, और china चाहता है कि हम इसके ऊपर कंट्रोल कर लें। और ये राइवलरी आती है इंडिया के रिस्पेक्ट में। आपको पता है इंडिया के अंडमान निकोबार रीजन आपके स्ट्रेट ऑफ मलक्का के काफी क्लोज है, जहाँ से china की एनर्जी सिक्योरिटी पास आउट होती है। और china अगर कुछ भी ऐसी वैसी हरकत करता है तो इंडिया का बहुत कम टाइम लगेगा आपके अंडमान निकोबार रीजन से स्ट्रेट ऑफ मलक्का को ब्लॉक करते हुए। That's why China चाहता है कि उसके हाथ में भी कुछ ऐसा हो जो कि आने वाले टाइम पे एशिया के ट्रेड को रोक सके। अब सवाल यह है कि क्या Taiwan की कोई प्रिपरेशन है इसके लिए, और क्या Taiwan यूनिफिकेशन चाहता है? Not at all. Even China की यूनिफिकेशन वाली स्ट्रेटजी Taiwan बिल्कुल नहीं मानता। Taiwan का मानना है कि हम एक ऑटोनॉमस कंट्री हैं और हमें ऑटोनॉमस ही रहने दिया जाए। ये china के हित में नहीं है, लेकिन Taiwan का ऐसा ही प्रपोजल है। अब देखो इसके चलते क्या हुआ, एक मिलिट्री एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट की गई। एक टू डे एक्सरसाइज जो है आपके सी में देखने को मिली, जो कि किस पर्पज से थी? साफ पर्पज था कि defending against such surprise attack. अब Taiwan को ऐसा क्यों लगा कि सरप्राइज अटैक हो सकता है? उसका कारण भी बहुत सिंपल है। कुछ टाइम से जो china की वॉरशिप है वो Taiwan के आसपास घूम रही है। कुछ टाइम से जो china के बेसिकली हेलीकॉप्टर्स हैं, जो आपके मिलिट्री पर्सोनल्स हैं, वो काफी ज्यादा ड्रिलिंग कर रहे हैं आसपास china Taiwan के। अब सवाल ये है कि ड्रिलिंग करने का पर्पस कोई ऐसा वैसा तो नहीं हो सकता, और ना ही ऐसा है कि china और Taiwan के बीच में कोई मिलिट्री एक्सरसाइज होती है। That's why ये काफी एक अनरियलिस्टिक टाइप ऑफ सिचुएशन है, काफी अनकंफर्टेबल सिचुएशन है Taiwan के लिए। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको दिखाना चाहूँगा। देखिए Taiwan का सीधा सीधा ये कहना है कि unilateral irrational action could be very easily escalate the tension into this particular area. Tension of what? क्या Taiwan china को इस तरीके से धमकी दे रहा है? एक्चुअली नोट, टेंशन होगी china के बीच में और यूएसए के बीच में। एक्चुअली यूएसए का इंटरेस्ट Taiwan के अंदर काफी ज्यादा है।
china चाहता है कि Taiwan उनका पार्ट बन जाए, यूएस चाहता है कि Taiwan हमेशा ऑटोनॉमस रहे। सिंपल सा रीजन है कि पैसिफिक के अंदर china की प्रेजेंस जो है वो नहीं हो पाएगी अगर Taiwan बीच में as a country autonomous status लेके रहता है। एंड that's why आप हैरान होंगे जान के, लेकिन काफी सारी मिलिट्री सपोर्ट जो है वो USA Taiwan को प्रोवाइड करता है। Taiwanese troops soon will be rolled onto the training courses, fighting back with the M60, जो कि आपके 1959 में USA army ने पहली बार यूज किया था, जिसके बाद सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट इनके ऊपर की गई है। इसके अलावा जो एडवांस टेक्नोलॉजी है, इवन हमारे रॉकेट्स जो हैं यूएस जो यूक्रेन को सप्लाई करता है वो Taiwan को भी सप्लाई करता है। मतलब Taiwan की मिलिट्री कैपेबिलिटीज तो बहुत ज्यादा नहीं है, बट स्टिल जो आपके वेपन्स हैं, एक से एक एडवांस वेपन जो है वो Taiwan के पास अवेलेबल है, and that is with the help of USA. Another important thing is I would like to show you a map. मैं आपको एक मैप दिखाना चाहूँगा। ये मैप देखिए, ये मैप आपको ये बताता है कि यूएस की अगर हम बात करते हैं तो यूएस के कहां पे मेजर मिलिट्री बेस है और कहां पे आपकी सपोर्ट फैसिलिटीज हैं। जो आपका ये मैप है ये दिखा रहा है यूएस के ये सारे एरिया जो हैं, आप देख सकते हो किस तरीके से स्ट्रेटेजिकली प्लान किए हुए हैं। ये है आपके मेजर मिलिट्री बेस जो यूएस के नजर आते हैं। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी है, पैसिफिक ओशन के अंदर भी है। अपार्ट फ्रॉम दिस आप ये देखेंगे सपोर्ट फैसिलिटीज के तौर पे यूएसए किस तरीके से इस लैंड को यूज करता है। ये एरिया है जो as a support facility, support facility का मतलब रिफिलिंग, फ्यूल, एनर्जी, इन सब चीजों के लिए इसको यूज किया जा सकता है। लेकिन होता यह है कि कई बार यूएसए अपनी मिलिट्री एक्सरसाइज करता है किसी कंट्री के साथ और वहीं पे अपने इक्विपमेंट छोड़ देता है कि ठीक है हम थोड़े टाइम के बाद ले लेंगे। एक्चुअली एक तरीके से ये एक मिलिट्री बेस बनता हुआ नजर आता है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि Taiwan को हाईटेक वेपन सप्लाई करना यस एक पार्ट है यूएस का, बट इसके अलावा स्ट्रेटेजी यूएस की ये है कि Taiwan के आसपास के एरिया में अपने सेंटर जो है, अपने जो एस्टेब्लिशमेंट है, मिलिट्री जो एस्टेब्लिशमेंट है, उनको डेफिनेटली प्रोक्योर किया जाए, डेवलप किया जाए। अब इससे तो डेफिनेटली टेंशन जो है वो Taiwan स्ट्रेट के अक्रॉस बढ़ सकती है और Taiwan स्ट्रेट एशिया के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है। अब इसके अलावा मैं एक इंपॉर्टेंट चीज पे आपका फोकस करवाना चाहूंगा। तालिस्मान एक्सरसाइज है ये 2023 में हुई थी अभी और 21 में हुई थी, मतलब दो साल में एक बार ही एक्सरसाइज होती है। ये एक्सरसाइज के अंदर एक कंबाइंड एक्सरसाइज है। पहले तो सभी military forces, army, air force सभी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। यूएस और ऑस्ट्रेलिया ने इस एक्सरसाइज में पार्टिसिपेशन किया और उसके बाद में यूएस के कुछ इक्विपमेंट्स थे, they left behind in Australia, और वो इक्विपमेंट अभी तक यहाँ है। उसका मतलब क्या है? अब यूएस के अंदर अगर यूएस के कुछ इक्विपमेंट हैं, ऑस्ट्रेलिया के अंदर है, आप समझ रहे हो इसका असेंस क्या होता है? इसका असेंस बहुत सिंपल सा है कि आपके जो इक्विपमेंट है वो वॉर टाइम पे शायद यूज किए जाएंगे। डायरेक्टली अनाउंस करना शायद गलत होगा जियोपॉलिटिक्स के हिसाब से, लेकिन एक तरीके से अपने मिलिट्री बेस को एस्टेब्लिश करने वाली बात की जा रही है। इंपॉर्टेंट ये भी है, यहाँ पे देखिए ओकिनावा रीजन, और योकाता रीजन, ये यूएस के नेवल बेस हैं जो जापानीज आइलैंड के आसपास में सिचुएटेड है। तो डेफिनेटली ये यूएस को रिस्पॉन्स करने में काफी क्विक बना देते हैं। हाँ, बात ये जरूर है कि यूएस की मेन लैंड अगर नजदीक नजदीक होती है तो फिर वॉर लड़ने का लेवल जो है वो अलग हो सकता है, बट स्टिल यूएस के पास में इतने सारे आपके मिसाइल डिफेंस सिस्टम हैं, इसके अलावा आपका जो बेस बना रखे हैं, इसके अलावा यूएस के जो न्यू प्रिपरेशंस हैं वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है in comparison to China. Biden administration ने रिसेंटली अनाउंस किया था, बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने रिसेंटली ये अनाउंस किया कि यूनाइटेड स्टेट जो है आपका बेंडियाना में ऑस्ट्रेलिया के अंदर क्या करेगा, अपना बेसिकली एक इंटरिम लॉजिस्टिक जो सेंटर है वो एस्टेब्लिश करेगा। और ये लोकेशन कहाँ है? ये लोकेशन है यहाँ पे आपकी। अब देखिए, I am sorry, अब देखिए अगर आपका एक लॉजिस्टिक सेंटर यहाँ पे एस्टेब्लिश होता है तो डेफिनेटली ये डायरेक्ट अनाउंस करने की तो जरूरत नहीं है कि हम मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट कर रहे हैं, बट स्टिल एक काइंड ऑफ हेल्प जो है वो यहाँ से भी प्रोवाइड हो सकती है। यूएसए हर कोस्ट पे ये चाहता है कि जो आपके पैसिफिक ओशन के आइलैंड हैं एज वेल एज जो कंट्रीज हैं वो डेफिनेटली यूएस के सपोर्ट में रहें, ताकि Taiwan पे जब भी ऐसी बात आएगी तो यूएस उसका फुल फ्लैश मदद कर सके। आपको याद होगा क्वाड्रिलेटरल ग्रुप, क्वाड्रिलेटरल ग्रुप एक ऐसा ग्रुप है जो कि कोऑपरेशन के लिए बनाया था china को काउंटर करने के लिए। और इनिशियली इंडिया ने ये प्रपोजल जब दिया था और जब ग्रुप बना था तो उसमें मिलिट्री एक्सरसाइज का कोई सवाल नहीं था, लेकिन यूएस ने उसको पुश किया एंड डेफिनेटली अब क्वाड्रिलेटरल ग्रुप के अंदर मिलिट्री एक्सरसाइज भी होती है, जिसके अंदर की ऑस्ट्रेलिया, यूएस, जापान और इंडिया ये चारों ही नेशन पार्टिसिपेट करते हैं। आप बताइए, क्या आपको ये नहीं लगता कि ये चारों नेशन एशिया के अंदर एक बैलेंस ऑफ पावर को एस्टेब्लिशमेंट कर सकते हैं? डेफिनेटली, एंड दैट्स वाई ये जो एक सिचुएशन है, ये कंडीशन जो है, ये आज के टाइम पे काफी क्रिटिकल है। अब सवाल ये है कि सर अब ये क्रिटिकल क्यों हो चुकी है? क्रिटिकल होने का सबसे बड़ा कारण ये है कि देखिए अभी क्या हुआ है, जो china के जो सिविल एविएशन मिनिस्ट्री है उन्होंने क्या किया, उन्होंने रिसेंटली जो उनकी बेसिकली फ्लाइट्स हैं उनके रूट को डाइवर्ट कर दिया। रूट के डाइवर्ट करने का मतलब, मतलब जो Taiwan स्ट्रेट से होके फ्लाइट्स आती थी उन रूट्स को डाइवर्ट कर दिया गया। उसका मतलब क्या है, बेसिकली आप स्काई को ओपन चाहते हो, मतलब आप शायद अपने वॉर की प्रिपरेशन कर रहे हो। सिमिलरली नेवी, नेवी जो है वो काफी ज्यादा रूटिंग कर रही है उस एरिया के अंदर। एक्चुअली Taiwan की टेंशन जो है इसकी वजह से काफी बढ़ती जा रही है और इसीलिए रिस्पॉन्स में Taiwan ने भी अपनी मिलिट्री, आर्मी और एयरफोर्स नेवल एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट की है। लेकिन ये जो वॉर होगा वो जी और बाइडन के बीच की एक 10 ट्रिलियन डॉलर कॉस्ट जो है वो इसकी रहने वाली है, क्योंकि it is a kind of another world war situation जो है यहाँ पे देखने को मिलेगी। बट यस, Taiwan अगर इंडिपेंडेंट रहता है तो इंडिया के लिए काफी बड़ा फायदा होगा, क्योंकि Taiwan की जो पॉपुलेशन है उसके अंदर वर्कफोर्स वहां पे भी नहीं ज़्यादा अवेलेबल है। दैट्स वाई अभी के टाइम पे भी वन लाख इंडियन वर्कर्स जो हैं वो Taiwan के अंदर डिफरेंट रोल्स पे हायर किए गए हैं। अब आप अंडरस्टैंड कर सकते हो कि हमारी जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए ये कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंडिया ह्यूमन रिसोर्सेज के अंदर सबसे रिच है और ह्यूमन रिसोर्सेज को अगर हम कहीं सप्लाई करके अपनी इकोनॉमी को बढ़ा सकते हैं तो डेफिनेटली वो हमारे लिए काफी फायदेमंद होगा। और जब china वॉर में इन्वॉल्व होगा तो china की इकोनॉमी भी डाउनग्रेड पे देखने को मिल जाएगी। आप लोगों का क्या मानना है, क्या china इन सब सिंबल से नजर आता है अपनी नेवल एक्सरसाइज को करते हुए, अपनी जो बेसिकली सिविलियन जो एविएशन है उसको डाइवर्ट करते हुए? क्या ऐसा लगता है कि ये कुछ एविडेंसेस हैं जिसकी वजह से Taiwan को अटेंटिव रहना चाहिए, क्योंकि china की ग्रीडनेस किसी भी लेवल पे जा सकती है। इस सेशन की पीडीएफ को आप कपिल भारद्वाज फॉर यू से डाउनलोड कर सकते हैं and this is my insta handle, you can follow me over here. Thank you very much, best wishes, thanks a lot.